हेलो नमस्कार विद्यार्थियों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस नई वीडियो में। और विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपकी एग्जाम हुई थी रीट लेवल 1st और लेवल 2nd की, जो 23 और 24 जुलाई को आपकी एग्जाम हुई थी चार पारियों में, उन सभी शिफ्टों का पेपर हम इसमें देखने वाले हैं। और उसमें पेपर में हम बात करेंगे कि आपके विवादित प्रश्न कौन-कौन से रहे, कौन से प्रश्न डिलीट होंगे, कौन से प्रश्नों पे आपको बोनस अंक मिलेगा और कौन से क्वेश्चनों पे आपको दो ऑप्शन के उत्तर मिलेंगे। जैसे ए बी हो सकता है, किसी में दो ऑप्शन, कौन से क्वेश्चनों में आपको उत्तर देखने को मिलेंगे। तो इनमें टोटल हमने 40 क्वेश्चनों की बात की गई है, तो आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अवश्य देखिएगा। देखिए, इसमें रीट लेवल 1st के विद्यार्थी के क्वेश्चन हेर बदल हो सकते हैं, किसी का पहले पेज पे आ गया तो किसी का लास्ट पेज पे उत्तर आपको देखने को मिलेगा। तो आप वीडियो पूरा देखिएगा। देखिए विद्यार्थियों, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप वीडियो पूरा देखिए, आपके पास टाइम है तभी आप वीडियो देखिएगा, अन्यथा वीडियो छोड़ के चले जाएगा। उससे क्या होगा कि आपका भी नुकसान होगा और कहीं कहीं मेरा भी नुकसान होता है। तो अगर आपको वीडियो के लिए टाइम है तभी आप वीडियो को देखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको रीट लेवल 1st से मैं लेकर आपको वीडियो में चलूँगा, उसके बाद में रीट लेवल 2nd पे आऊँगा, फर्स्ट शिफ्ट, थर्ड शिफ्ट और फोर्थ शिफ्ट। क्वेश्चनों का क्रम चेंज हो सकता है, तो आप वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा, क्योंकि लास्ट शिफ्ट के क्वेश्चन पहले भी आ सकते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन के क्वेश्चन बाद में भी आ सकते हैं, बीच में भी आ सकते हैं। तो आप वीडियो को शुरू से लेके अंत तक अवश्य देखेगा। तो सबसे पहले मैं शुरू करना चाहूँगा वीडियो। सबसे पहले मैं फर्स्ट पेज से देखना चाहता हूँ, तो इसमें आपको बता दूंगा कौन से प्रश्नों पे दो क्वेश्चन होंगे, कौन सा डिलीट होगा, कौन, कौन से पे बोनस मिलेगा। तो लगभग इसमें औसत एवरेज की बात की जाए तो 10 से 12 क्वेश्चन आपके हर शिफ्ट में बोनस मिलने की संभावना है। तो ये तो हो गई बोनस कितने अंकों पे मिलने वाला है। तो सबसे पहले मैं क्वेश्चनों की बात करूंगा, तो इसमें पहला क्वेश्चन है रीट लेवल 1st का है ये। तो हिमाचल प्रदेश में जल संग्रहण की पुरानी संकल्पना का नाम क्या है? तो इसमें दो ऑप्शन आपके करेक्ट आ रहे हैं, ज़्यादातर कोचिंग वाले भी इसी को डाउट मान रहे हैं। तो इसमें भी आपको या तो ऐसी इसमें आंसर हो सकता है या फिर आपको बोनस इसमें मिल सकता है। इसके अलावा मैं बात करूं, इसके अलावा बात की जाए तो एक क्वेश्चन है रीट लेवल 1st में, जो ये क्वेश्चन भी विवादित है, तो इसमें भी ऑप्शन बी और ऑप्शन सी इसमें आंसर हो सकते हैं, बट इसमें ज़्यादातर संभावना है कि इसमें आपको 90% चांस है कि इसमें बोनस दिया जाएगा। इसके अलावा बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो आपका एक और क्वेश्चन है ये यातायात संबंधित संकेत का। तो इसमें अगर बात की जाए तो इसमें ऑप्शन बी भी करेक्ट आंसर मान रहे हैं काफ़ी कोचिंग वाले, और ऑप्शन सी भी इसमें करेक्ट आंसर मान रहे हैं। तो काफ़ी एक्सपर्टों का कहना है कि इसमें आपको या तो बी और या सी ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा या आपको बोनस इसमें मिल सकता है, बट ज़्यादातर उम्मीद है कि इसमें या बी या सी आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है, रीट लेवल 2nd के क्वेश्चन है ये, जो 24 तारीख को एग्जाम, सॉरी 23 तारीख को एग्जाम हुई थी सेकंड शिफ्ट, उसका ये क्वेश्चन है। तो आपको आपके क्वेश्चन याद होंगे तो आप देख सकते हैं आपका क्वेश्चन कौन सा है। अगर फिर भी अगर आपको याद नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, हमने पूरा पेपर का सोल्यूशन करवा रखा है, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से देख लीजिए, या कमेंट में भी लिंक मैं डाल दूंगा तो वहाँ से भी आप पेपरों के सोल्यूशन देख सकते हैं। मैंने सभी का करवा रखा है, सभी पारियों का, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। तो इसमें क्या है कि इसमें आपको तर्क भी इसमें ऑप्शन हो सकता है, इसमें ए बी सॉरी सी भी हो सकता है और ए भी आपको ऑप्शन इसमें देखने को मिला। तो ये 100% आपका डिलीट होने की संभावना है, या फिर इसमें बोनस अंक आपको मिलेगा। इसमें ए और सी ऐसे आंसर नहीं माने जाएंगे, इसमें डायरेक्टली आपको बोनस मिलने की संभावना है। इसके बाद हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, ये भी रीट लेवल सेकंड, सेकंड शिफ्ट का है, जो 23 तारीख को एग्जाम हुआ था उसी का पेपर का ये है। तो इसमें है अनुवांशिकता की भूमिका के अध्ययन के लिए कौन सी विधि, तो इसमें विद्यार्थियों जो साइकोलॉजी के एक्सपर्ट है उनका कहना है कि ऑप्शन सी भी इसमें हो सकता है और ऑप्शन डी भी इसमें हो सकता है, यानी आपको इसमें भी बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है। इसके बाद में हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो इसमें ये बाल विकास का सिद्धांत के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें दोस्तों ऑप्शन डी और ए, इसमें तो कोई कंफ्यूज ही नहीं है, ये तो करेक्ट आंसर है, बट इसमें नहीं है पूछा गया है, ये तो बाल विकास से संबंधित है, ऑप्शन ए और ऑप्शन सी। तो बात करें सॉरी ऑप्शन डी, तो बात करें ऑप्शन सी और ऑप्शन बी, इन दोनों में कंफ्यूजन है, तो इन दोनों में से ये भी आपको बोनस मिलने की इसमें पूरी पूरी संभावना है, या फिर आपको इसमें देखने को मिलेगा बी और सी आंसर इसमें माना जाएगा। आपको पता होगा कि आपने कौन सा किया है, तो आप कमेंट में मुझे अवश्य बताइएगा। और साथ में पूरे पेपर का सोल्यूशन देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से क्लिक कीजिएगा, या वीडियो के कमेंट में भी मैं पिन कर दूंगा, तो वहाँ से भी आप पूरा पेपर का एनालिसिस देख सकते हैं। इसके बाद में हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एक ये है, बालक की वृद्धि में वृद्धि से संबंधित कौन सा कारक नहीं है, तो ये भी एक बोनस मिल सकता है। साइकोलॉजी के एक्सपर्टों का कहना है कि इसमें अधिवास भी ऑप्शन आपका हो सकता है सही, या ऑप्शन सी भी आपका हो सकता है, इसमें निंद्रा भी हो सकती है, तो इसमें भी आपको बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है। इसके बाद हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हम देख लेते हैं आपकी ये दसवां क्वेश्चन, इसमें भी आपको बोनस मिलने की संभावना है। क्वेश्चन को समझ लेते हैं। निम्न में से कौन सा थॉर्नडाइक के सीखने के नियमों का हिस्सा नहीं है, नहीं पूछा है, तो ये मुख्य नियम हो गए, ये तो ऑप्शन ए डी सी ये तो मुख्य नियम हो गए, बट ये भी इसका सीखने का नियम है, गोल्ड नियम है, तो इसमें ऐसे क्वेश्चन में ऐसे नहीं पूछा गया कि मुख्य नियम कौन सा नहीं है, तो इसमें तो इसमें भी आपको बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो ये है, ये भी आपको रीट लेवल 2nd में थर्ड शिफ्ट में आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाएगा। तो इसमें भी बात की जाए तो क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख उद्देश्य है, तो इसमें एक तो ऑप्शन बी भी सही है, इसमें ऑप्शन ए भी इसमें करेक्ट आंसर माना जा रहा है, तो इसमें भी आपको बोनस मिलने की आपकी पूरी पूरी चांस है। इसके बाद में हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईस है, इसमें भी आपको बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है। इसमें क्या है कि जो सिद्धांत के बारे में पूछा गया है वो तो जो ये आंसर बता रहे हैं तो ये गिलफोर्ड का है ना कि स्टर्नबर्ग का, तो इसमें भी आपको बोनस या क्वेश्चन डिलीट होने की संभावना है। ये मिसप्रिंटिंग की वजह से हुआ है, उनको पूछना गिलफोर्ड का था बट यहाँ पे टाइप ये हो गया, तो इसकी वजह से हो सकता है, तो इसमें को डिलीट करना पड़े या फिर इसमें आपको बोनस मिल सकता है। इसके अलावा हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, REET level 2nd third shift में हम बात करेंगे तो इसमें अगर आपसे बात की जाए तो ये वर्धमान महास्वामी के बारे में इसमें पूछा गया है, बट ये पूछा गया गौतम स्वामी के बारे में, ये यहाँ पे मिसप्रिंट हुई है, तो कहीं विद्वान इसके ऑप्शन बी भी मान रहे हैं, ऑप्शन ए भी मान रहे हैं। काफ़ी विद्वानों का मानना है कि ऑप्शन ए सही है, तो इसमें भी आपको बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है, तो इसे भी आप एक बार देख लीजिएगा और बताइए कि आपने इसमें क्या सही किया है। अगर गौतम बुद्ध के बारे में इसमें पूछते तो इसका ऑप्शन सी होता। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो ऑप्शन ये, ये आउट ऑफ सिलेबस का बताया, बताया जा रहा है, तो ये भी आपका एक क्वेश्चन डिलीट होने की पूरी पूरी संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हम ये भी आपका आउट ऑफ सिलेबस में है, तो ये ज़्यादातर इसका देखा जाए तो ये आउट ऑफ सिलेबस का क्वेश्चन नहीं माना जा रहा है, एनसीईआरटी में दे रखा है, बट एक्सपर्टों का मानना है कि आउट ऑफ सिलेबस बता रहे हैं, तो ये भी आपका एक तरह का पॉइंट हो सकता है। आपने इसमें कौन सा सही किया ये ज़रूर आप कमेंट में बताइएगा। और एक ये क्वेश्चन में भी कंफ्यूज है, काफ़ी एक्सपर्टों का कहना है कि ऑप्शन इसमें बी भी हो सकता है, बट ज़्यादातर विद्वानों का मानना है कि ऑप्शन सी इसमें सही है और ज़्यादा ऑप्शन ए भी मान रहे हैं, तो इसमें तीन ऑप्शन माने जा रहे हैं, तो ये भी आपके बोनस मिल सकता है इसमें अगर बोर्ड देना चाहेगा तो। ये बोर्ड पे डिपेंड करेगा कि वो कौन सा देना चाहेगा। तो इसके पेपर के एनालिसिस भी मैंने साथ में करवा रखे हैं। अगर आप पूरे पेपर का एनालिसिस देखना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप पूरे सभी शिफ्टों के पेपर का एनालिसिस देख सकते हैं। साथ में वीडियो के कमेंट में भी मैं पिन कर दूंगा, तो वहाँ से भी आप देख पाएंगे। तो इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ये, इसमें भी काफ़ी एक्सपर्टों का मानना है कि इसमें करेक्ट आंसर मुगल काल है, ज़्यादातर ये मान रहे हैं, बट इसमें गुप्त भी हो सकता है, तो इसमें भी थोड़ा कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है, तो इसमें भी आपको बोनस देखने को मिल जाएगा, या बी या सी आपको आंसर देखने को मिलेगा। आगे नेक्स्ट बात की जाए तो हम नेक्स्ट बात करते हैं तो हम आगे आपको दिखाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा आपके बोनस मिलने की संभावना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है जो इसमें पहले से ऑलरेडी रेड करके खंदाया गया है, तो ये इसमें बोनस मिलने की बोर्ड के द्वारा पहले ही इसे बता दिया गया है, तो इसमें बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है, है जो क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं। इसके अलावा बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहेगा, ये क्वेश्चन है ये नाइन, तो इसमें सर्वे साधन नहीं है ये पूछा गया है, लेकिन इसमें ये दोनों तो सही है, बट इसमें ये दोनों ऑप्शन है जो ये तो सर्वे साधन है, साधन है दोनों, तो इसमें तो कंफ्यूज होना ही नहीं चाहिए, बट ये दूरदर्शन सर्वे दृश्य साधन है और ये प्रतिकृति भी आपका सर्वे दृश्य साधन माना जा रहा है। मतलब इसमें क्या है कि दूरदर्शन को मान लिया हमने सर्वे दृश्य साधन और इसको हमने मान लिया दृश्य साधन, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूजन ये है कि ऑप्शन बी भी सही है इसका और ऑप्शन डी भी सही है। कैसे सही है? क्योंकि इसमें सर्वे साधन नहीं पूछा गया, तो सर्वे साधन तो ये दोनों ही नहीं है, ये सर्वे दृश्य साधन है और ये दृश्य साधन है आपका, तो इसमें भी कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है। तो इसमें भी आपके बोर्ड के द्वारा दो आपको आंसर मान सकता है या फिर आपको बोनस भी इसमें मिल सकता है। तो एक बार ये भी आप बताइएगा कि आपने इसमें कौन सा सही किया है, कमेंट में ज़रूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हम नेक्स्ट आपका क्वेश्चन रहेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन की इसमें बात करें हम तो इसमें भी ये मिसप्रिंटिंग छपा हुआ क्वेश्चन है, तो ये भी आपका डिलीट होने की पूरी पूरी संभावना है या फिर इसमें बोनस आपको देखने को मिलेगा। इसके बारे बाद हम बात करें, इसके बाद हम बात करें ये साइकोलॉजी के क्वेश्चन है जो उनके बारे में बात करेंगे। तो ये क्वेश्चन है, इसमें निम्नलिखित में से कौन सी बचपन की विशेषता नहीं है, तो इसमें काफ़ी स्टूडेंट करके आए हैं खिलौना आयु, लेकिन काफ़ी विद्वान इसमें ए भी मान रहे हैं और इसमें ऑप्शन बी भी मान रहे हैं, सी भी मान रहे हैं, तो इसमें भी कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है, तो इसमें भी आपको बोनस देखने का मिल सकता है। ये बोर्ड पे डिपेंड करेगा कि वो इसमें बोनस देते हैं या डिलीट करते हैं। और एक क्वेश्चन आपका ये है, प्रतिभाशाली बालक की बुद्धि लब्धि कितनी होती है? तो इसमें ज़्यादातर तो स्टूडेंट करके आए हैं वो तो 140 है और यही ज़्यादातर माना जा रहा है, बट 130 भी इसमें बुद्धि लब्धि बताई गई है, तो ये भी इसमें कंफ्यूजन की स्थिति बनी हुई है, तो इसमें भी आपको बोनस देखने को मिल सकता है। इसके अलावा हम बात करें और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो आपको इसमें भी आपको बोनस देखने को मिल सकता है। इक्यावन क्वेश्चन है, अमूल्य का अर्थ है, तो इसमें भी आपको बोनस देखने को मिल सकता है। इसमें सभी ऑप्शन में ऐसा थोड़ा थोड़ा लग रहा है, बट ऑप्शन डी इसमें थोड़ा ज़्यादा माना जा रहा है, तो इसमें भी आपको देखा जा सकता है कि इसमें भी आपको बोनस मिलने की संभावना पूरी पूरी है। इसके बाद हम बात करें, इसके बाद में बात करें तो ये है बासठवां क्वेश्चन, अंतस्थ वर्णों का वर्ण संधि, यानी अंतस्थ वर्ण कौन कौन से, इसमें भी आपको बोनस मिलता है। कैसे मिल सकता है? इसमें जो ऑप्शन माना गया है उनका क्रम अलग है। इसमें क्या है, ये रे ल है, जबकि ये क्रम ये है, ये व रे ल, ये क्रम आपका करेक्ट है, तो इसकी क्रम की वजह से इसमें भी आपको बोनस मिलने की पूरी पूरी संभावना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हम एक आपका ये क्वेश्चन है, रीट लेवल 1st में है शायद ये, जो वृत्त का क्षेत्रफल पढ़ने की सबसे उपयुक्त विधि कौन सी है, तो ये भी आपको, इसमें भी आपको बोनस मिलने की संभावना है। इसके बाद हम बात करें, एक क्वेश्चन आपका ये है, गणित में सारणी बनाना किस विशेष उद्देश्य के अंतर्गत आता है? विशेष उद्देश्य के मतलब की बात की जाए तो इसमें ज़्यादातर तो एक्सपर्टों का मानना है बोध है, मगर इसमें कौशल भी हो सकता है। तो सारणी बनाना तो मतलब हाथ से कार्य करना हो गया, तो इसमें कौशल भी माना जा रहा है, तो इसमें भी आपको मतलब बोनस मिलने की संभावना इसमें नज़र आ रही है। तो लगभग हमने 40 प्लस क्वेश्चन इसमें देख लिए हैं और सभी शिफ्टों के टोटल मिलाकर आपको औसत एवरेज की बात की जाए तो 10 से 12 क्वेश्चनों में बोनस मिलने की संभावना है। अगर आपके 70 भी बन रहे हैं और इन क्वेश्चनों पे बोनस मिल जाता है तो आपके 12 पे मिल जाता है तो 82% पे आपको क्वालिफाई समझा जाएगा। अगर आप जनरल कैटेगरी को छोड़कर अदर कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको ये पास हो सकते हैं। तो आप मुझे बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा और आपके कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। और साथ में मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप पूरे पेपर का एनालिसिस देखना चाहते हैं तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट में भी मैं पिन कर दूँगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। पूरा पेपर का एनालिसिस सभी शिफ्टों का अलग अलग मैंने करवा रखा है, आप देख सकते हैं। वीडियो यूट्यूब को चैनल खोल के वीडियो की लिस्ट में जाके वहाँ से भी देख सकते हैं। और आपको कौन से प्रश्नों में आपका क्या सवाल सुझाव है, तो आगे की रणनीति कैसे बनानी है, क्या करना है, उन सब बारे में भी बाद में हम बात करेंगे। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा और साथ में आपका एक्सपीरियंस भी बता के जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।